वीके न्यूज राश्ट्र के नाम योज बाइब आपता हैंगा हैं वापस इंडिया जा पांगे क्योंकि दो मार्श की हम लोगी फ्लाइट पिक्ट इंडिया इंडिया वापस हेंगे हमारी इंडियन कवर्मेंस ने बहुत इच्छी सुविधाय दी हमारे फ्लाइट सब लेबल से हमें एरपोर्ट जाने का एक्टम आराम से सुविधाय मिली खाने पीने कोई दिक्कत नहीं हुआ हाँ बहुत अच्छे से हमारे बाकी साइट जो फसेवेते वो कल भी लेंड कर गया है कुछ आज लेंड कर गया है थैंक्यो समोदे सार हम लोगों ने बहुत बहुत आराम से महां से निकल गया है बॉर्डर क्रॉस करने के बाद इंडिन एमबेसी ने हमें बहुत ही इसको रक्षित तरीके से हमारे कंट्री में पहुचाया तो मैं हमारे प्रदान मंत्री नरिंद्र मुझी जी यानि कि आपका बहुत ही धन्यवाद कहना चाहूंगी कि आपने मुझे मेरे घर तक शुरक्षित पहुचाया और मुझे विश्वाश है कि और भी जो बच्चे फरसे हैं आप उन्हीं भी जल पर जलूं के घर पहुचा देंगे सर 24 तारीक को जब अटेक हुआ तो हमें लगा था कि हम यहां से अपने देश वापस नहीं या पाएंगे और सर दो रात हम ऐसे गुजा रहे हैं कि हम मौत को कितने करीब से देख चुगे हैं बच सर मुझे गर्व है कि मैं भारत देश का वासी हूँ और गर्व है मुझे यहां के सरकार पर सराब पर और सर सबसे आदा कर मुझे महसूस होता है अपने तिरंगे पर जब हम इवाक्वेशन से आ रहे तो हमें ऐसी नोटिस मिली थी कि आप अपने बस के आगे और खिड़कियों पर तिरंगे को लगा दिए ताकि जब रसियन आर्मी देखेगी तो आपके क्यों तिरंगे से वह आपको टच भी नहीं करेगी और इस सरी मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि मैं ऐसे महान देश में पैदा हुगा उस दिरेशन में हमारे पास कोई होप नहीं था और सिंगर होप ओनली इस दिस की हमारा गॉर्मेंट और फॉस्ट ऑफ और सबस्टेशली यूसर सर भगवान के बाद अगर अगर में नाम लिया जा रहा था तो सर वह आप थे मोधी जी हमें बचा लेंगे जो भी कर सकते पैरेंट सब हो देते हैं सर क्योंकि हमें बचाने के लिए हमारे पैरेंट कुछ भी कर सकते हैं पर उस सेचिवेस्टेशन में सर पैरेंट सांट डू एनिधी जी अद आट टाइंगे वह कुछ कर सकते हैं अब कोई कुछ नहीं कर सकता हम जब बस पर जाते थे तो करीब 25 चेक पोस्ट हमें मिली जहां पर हमारी चेकिंग हुई आर्मी अंदर आई बट उन्होंने छोड़ दिया मैं मतलब हमारे फ्लैक को देखे छोड़ दिया इविन जो अधर कंट्रीज के बच्चे थे नाइजेरिया और एकन वो सब हमारे चंडे को यूज करके वो लोग बहां से बॉडर क्रोस कर रहे थे तो सर्थ थेंक्यू सो मच और एक्टिटिंग अस थेंक्यू सूमस्ट कि मेरे दादी ने मुझे बोला था कि क्योंकि मेरे फादर आर्मी में है तो उन्होंने बोला था कि तुम्हारे पिता जी ने तो ये नहीं देखा जो तुम फेस करके आ रही हो लेकिन उन्होंने ये कहा कि मोधी मोधी सरकार जी पे पूरा भरोसा है कि अगर कोई नहीं तो वो तो आप जरूर ही निकाल देंगे जब अटैक हुआ था उस 24 को तो 25 को हम सारे राशन वाशन की लाइन में लगे हमें लगा कि एक हफते लग जाएंगे हमें एक वाइवाइशन के लिए लेकिन हमें 26 को ही मैसे जा गया कि आज आपका एवाइशन है हम बॉर्डर पॉचे फिर वहां से हम रुमैनियन बॉर्डर को प्रॉस किया और फिर वहां से इंडियन एमशी नहीं बहुत साथ दिया हमें तुरंत इव दियुकmenरी करता हुए तो उनको पता चला कि सरकार ने इसना इंतजाम किया है आजाओंगी जैसे उन्हाने मुझे देखा आपको इतनी दौाई दिए दी आप अमेश़ा खोश रहा हमेशा जी है उसके बाद हम लोगों को जरा सी भी दिकत कहीं भी महसूस नहीं हुई हमारे इंडिया इतना अच्छा है कि हमारे फ्लैक के दरी दूसरे नेशन के लोग निकल रहे हैं तो थैंक यू सो मच सर्थ थैंक यू सो मच ना देश मजबूत हो इन सारी समझज़ों के समयदान उसी में है उसी प्रकार से मैं तो भी मानता हूं कि अगारे देश में पहले से मेडिकल एजुकेशन की नीतिया सही होती तो आप लोगों को बार नहीं जाना पड़ता नहीं जाना पड़ता कौन माबाब चाहते हैं इस चोटी उमर में अकेले बेई ते कोई माबाब नहीं चाहता है लेकिन हम लगे हैं देखिए पहले करीक्त देश में जाने के भीच में हमारी यह मेडिकल कॉलेज थी अब हमकरी 700 पर पहुंच गये हैं और जिले में मेडिकल कॉलेज कर रहे हैं पहले हमारे देश में कोई कि असी नभी हजार के बीच में सिटे थी अब पांच साल में उसको डेड़ लाग तक पहुचा दिया है यूपी में भी नए 200 विद्यारतियों के लिए सिटे बनाई है यहां प्रावेट मेडिकल कॉलेज भी करिब के डबल हो रही है और मेरी कोशिस है घर जिले में मेडिकल कॉलेज हो जिस प्रकार की कोशिस हम कर रहे हैं तो शायद 10 साल के भीतर भीतर पिछले 17 साल में जितने डॉक्टर बने हैं उतने नए 10 साल में बन जाएंगे इतना बड़ा काम हो जाएगा तो फिर बच्चों को बहार भी नहीं जाना पड़ेगा मजबूरियां खतम हो जाएगी परिवार को भी टेंशन नहीं होगा तो मेरी कोशिश है लेकिन अच्छा है सब को भी बताईए कि भी देश के लिए तो कुछ लो कुछ करते रहना चाहिए कि समाज का कर्ज कभी भूलना नहीं चाहिए तो इस संकट के समय स्वाभाविक है क्योंकि अगर कोई बच्चा घुसा भी करता है तो मैं मानता हूं यह स्वाभाविक है इतनी मुसिवत से आया है और इतनी ठंड में इतना चलना तो यह बहुत स्वाभाविक है अगर किसी बच्चे को उसके माबाप को भी अगर गुसा है इवन मेरे लिए तो भी मेरा मत है कि उसका गुसा जायज है जाए जे खर जब समझेगा मन सांत होगा तो फिर प्यार भी करेगा तो लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपके परिवार को भी मेरी बहुत शुक्वाम ने भिया